रख होसला वो मनजर भी आएगा प्यासे से मिलने खुद समंदर आएगा ठक कर ना बैट ए मनजिल के मुसाफिर मनजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा यह जो शेर हैं हमको बहुत प्रेरित करते हैं और कोई भी परसन जो कुछ एक्स्टराणरी अचीव करता है तो उनको जरूर कहीं से कोई प्रेर्णा मिलती है कोई इंस्परेशन मिलती है और कोई मोटिवेशन मिलती है motivation ऐसे तो एक वैग शब्द है motive with action लेकिन हम ऐसा क्या 1,2,3 करें कि हमको short-short सफलता मिल जाए 3Ds of success number one first D है desire the most important thing कि हम क्या चाहते है सफल आदमी वही है जिसके कुछ desires है अगर आप देखे desires का जो trigger है वो हमारी एक चाहा है और चाहा कैसे हमारी बनती है जब हमारी imagination power अच्छी होती है अगर आप mentally बहुत strong है, बहुत fit है तो आपकी imagination power भी बहुत अच्छी होगी imagination power आपको नई-ने चीज़े create करती है, अपने लिए romance पैदा करने के लिए नई-ने चीज़े अच्छीव करने के लिए imagination एक images आपकी life में पैदा करके देता है mind अगर आपने imagination complete कर लिया अपनी life का, तो second चीज़ है, dare जब भी हमें कोई बड़ा goal आता है, तो जब आपके अंदर वो goal goal जब आप उसको देखते हैं, तो अंदर से आवाज आती है कि अरे ये नहीं होगा तो जो सारी लड़ाई है, वो केवल उस goal की और आपके अंदर की accept करने की power है, और अंदर को accept करने का जो power है, वो mental programs हैं, जो उसको रोकते हैं, जो contradict करते हैं suppose आप महीने का पांच लाग कमा सकते हैं, और कमा रहे हैं, और अगर आपको कहा जाए, कि महीने में क्या आप पांच करोड कमा सकते हैं, तो ये goal और अंदर की जो लड़ाई है, इसको जीतना ही, वो mental programming को change करना है, अगर ये mental programming change कर दी, तो नया goal आपका, और नहीं change हुई, तो ये goal यहीं पर इसकी मिर्ति हो जाएगी है, इसी को हम कहते हैं, कि इस goal के साथ, अपने आपको कैसे align करेंगे, अपनी mental abilities को, अपने programs को reprogram करके, और हमारी अंदर से वो accept हो गई, और इसको simple इस तरह भी हमने समझा है, एक picture बनाई हमारे लिए, गोल बनाया, लेकिन अंदर से अगर वो accept नहीं हो किया, हमारे bleep system ने, तो ये अभी की अभी खतम हो जाएगा, and third thing, जो secret में सब लोग जिसको miss करते हैं, कि हमने desire कर लिया, अपनी mental faculties को use कर लिया, किसी भी चीज को achieve करने के लिए, attract करने के लिए, mind has the power to attract anything, कुछ भी हमने attract करने के लिए, सोच लिया, लेकिन केवल attract करने से, वो चीज हमारे पास नहीं आएगी, जब तक हम action नहीं लेते, उसकी proper planning नहीं करते, और उसको achieve करने के लिए, one, two, three, एक-एक step पूर्रा नहीं बनाते की, कैसे-कैसे action होगा, कैसे उसके resources होंगे, if we use simple three things, 3D success process, desire, dare, and deliver, life will change, and life will never be same again, mind has the ability to create anything and to achieve anything, इश्वर ने आपको, इस universe की सब सी अदबुत चीज दी है, और जिसका नाइम है, mind, mind power को use करकर, अपना जीवन बदल सकते हैं, और औरों का जीवन बदल सकते हैं, if you use these steps, life will change, and life will never be same again, thank you so much.